है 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 लोगे फ्रेंड वेल्गन तो एक्जाम गुरुजी आज हम आपके लिए नेक्स्ट मॉंक्टर्स 21 डिसक्स करने वाले हैं तो जिसे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर रीजिए तो देखिए सबसे पहले हमारा फस्ट कोश्ण क्या बोल रहा है इन दग्रेड M20 M20 का grade हमारे पास दिये गया है has very few picture of few picture का meaning है कि भाई इसका ratio क्या होता है M20 grade होता है उसका ratio क्या होता है यहां पर चार option दिये गए है easy level का question है यह question जो है SSJ में पूछा गया था most expected question है 3-4 बार यह question जो है पूछा जा चुका है इसलिए हमने इस वीडियो में include किया है तो देखिए option number 1 ratio 1.5 ratio 3 यह जो होता है M20 का ratio होता है 1 ratio 2 ratio 3 जो होता है यह M15 का ratio होता है यह जो दिया गया है यह M10 का होता है comment box में यह लिखिए भई कि यह किसका ratio होता है तीनों comment आपको बता दिया ABC तीन option बता दिया इस question के लिए हमारा answer A होगा force का आपको बताना है कि भई यह किसका होता है एक हमारे पास और भी होता है जैसे कि 1 ratio 4 ratio 8 यह जो होता है यह M7.5 से लेकर 5 M5 के लिए होता है यह M5 से 7 के लिए ही होता है तो यह चीज भी important है इसको भी आप याद कर लेजिए अगला question देखिए यहां पर इस दा short term modulus of elasticity of concrete Newton पर M2 में R पर हमारे IS code is given by क्या अज़र रहेगा इस question का very important question नहीं होती होती है एक short term के लिए होती है एक long term के लिए होती है पिछले वीडियो में आपको बता चुका हो कि कौन सी short term के लिए होती है कौन सी long term के लिए होती है आप याद रखिए लेकिन यहां पर भी case होते है एक four five six 1978 का case होता है एक four five six two thousand का case होता है दोनों के cases में different different value होती है modulus of elasticity की concrete के लिए है अगर आप 1978 की बात करेंगे तो उसके लिए fifty seven hundred hundred fck के लेकिन दो हजार के लिए 5000 होती है और यह हमारा इस question के लिए बन जाएगा यह common question है कि अगला question क्या पूर्ट है for m20 grade of concrete m20 का grade दिया गए concrete का modular ratio जो होगा वो क्या क्या होगा बुडबी बोडल रेश्यो को आप m से denote करते हैं इसका रेश्यो जो फोर्मूला होता है 280 over three sigma cbc sigma cbc जो होता है इस पर हमारा यह modular ratio define करता है यह याद रखिए क्योंकि इसको लेकर भी exam आपने question पूछा जा सकता है कि भाई modular ratio जो होता है इस पर depend करता है तो sigma cbc जो होता है permissival इस पर value define करता है modular ratio तो sigma cbc जो होता है अलग-अलग होता है हार एक grade के लिए जिसे कि m10 के लिए अलग होगा m15 के लिए अलग होगा, M20 के लिए अलग होगा, M25 के लिए अलग होगा, तो सभी के लिए अलग अलग value होती है, Sigma CBC की, तो अगर आप यहाँ पे Sigma CBC M20 grade की बात करेंगे, तो इसके लिए 7 होता है, Sigma CBC की value, तो value आप put up कर देते हैं, 280 over 3 into 7, क्योंकि M20 के लिए 7 होता है, 27 हमारा पास यहाँ पे आ गया, 2 is equal to 280 over 21, इसको आप निकाले के तो हमारा पास 13.33 हमारा पास modular ratio आ जाएगा, 13.33, यहनि कि 13 यहाँ पे अंसर दिया गया है, nearby option A हमारा अंसर बन जाएगा, इस question में, अगला question क्या बो रहा था, movement of resistance of a balanced rainforest concrete beam is based on the stresses in, किस में stress आता है, steel में आता है, simply, यह फिर concrete में आता है, फिर दोनों में आता है, फिर किसी में नहीं आता है, movement of resistance जो होता है, किस का, जो balance reinforce concrete का जो beam होता है, balance beam जो होता है, तो उस पर जो stresses आता है, वो किस में आता है, सिर्फ, steel में ही क्या, फिर concrete में आता है, फिर दोनों में आता है, option C हमारा answer बन जाएगा, यह question बहुत ही जादा important है, अगला question देखिए हैंपर, according to हमारे IS code, यह IS code देखिए, यह common IS code है, what is the maximum spacing that is allowed for vertical steps in simply spotted beam, maximum spacing जो होती है, जो कि allow की गई है, vertical steps के case में, in simply spotted beams में, 300 mm, 1500 mm, यह फिर 600 mm, सो हमारे IS code कहता है, 300 mm की जो spacing होती है, वो allow की गई है, simply spotted beam में, option A हमारा answer बन जाएगा, इस question में, अगला question देखिए, the main region for providing number of reinforcing bar at a spot in simply spotted beam is to resist in that zone, बोल रहा है कि main region क्या होता है, provide करने का number of reinforcing bar, जो sport होती है, आप वहापर number of reinforcing bar provide करते हैं, simply spotted beam में, ताकि वो register कर सके, उस zone में, किसको, compressive stress को, shear stress को, bone stress को, या फिर tensile stress को, किसको वो register कर सके, तभी आप वहाँ उसको provide करते हैं, sport पर, जो simply spotted beam होता है, किसको register कर सके वो, ताकि वो bonds test जो होता है, उसको register कर सके, option C हमारा answer बन जाएगा, C, अगला कोशन देखी हैं पर, according to हमारे IS code के coding, what should be the unit weight of plain concrete, plain cement concrete, PCC का unit क्या होता है, what should be the unit of PCC, PCC का जो होता है, वो 24 होता है, यह value सारी kilo newton में दी गई है, kilo newton per square cube होता है, 20 kilo newton per meter cube, यह PCC के लिए होता है, 25 जो होता है, वो RCCC के लिए होता है, यह दोनों question को तो कोई भी solve कर सकता है, easy question है, तो यह ध्यान रहिए, bricks की अगर हम बात करेंगे, bricks से question बन सकता है, कि भई, जो eat होती है, उसका कित क्या होता है, eat की अगर हम बात करेंगे, तो 16 से 19.2 यह होता है, यह value kilo newton per cubic meter ही रहेगी, अगर bricks की machinery की बात करेंगे, तो उसके लिए 19.2 होता है, यह आप याद रहिए, cement का तो common है, भई, 14.4 होता है, यह सभी को पता है, sand का 16 होता है, यह भी common है, सभी को पता है, कि भई, यह होता है, और steel का तो सभी को पता है, 78.5, कि जी में बात करेंगे, तो 7850, यह होगा, यह common question है, इनको कोई भी solve कर सकता है, अगला question देखी, beach of the falling below structure, यहां पर चार structure दिये गए है, doesn't note, required pre-stressed concrete, यह चार structure यहां पर दिये गए है, किस में pre-stressed concrete जो होता है, वो नहीं लगाया जाता है, यूज नहीं किया जाता है, breeze में, arc में, dam में, या फिर silos में, तो arc जो होती है, उसमें नहीं use किया जाता है, option B हमारा answer हो जाएगा, breeze में use करेंगे, dam, silos में use करेंगे, लेकिन arc में हम use नहीं करेंगे, उसका बस अगला question देखी, pitch of the roof truss is usually of its slope, जो pitch होती है roof trusses की, वो usually होती है, उसके slope की half, one-fourth, double, या फिर three-fourth, कितनी होती है, pitch होती है, तो वो होती है, half, आदी होती है, option A हमारा answer बन जाएगा, जिसे चैनल को subscribe नहीं किया भी तक, वो कर लीजिए, और साथ में bell icon को press भी कर लीजिए, उसको पर अगला question देखी याँ पर, beam is defined as a structural member, बोल रहा है कि, beam एक, उसको हम डिफाइन कर रहे हैं, यह एक structural member है, subjector to, axial loading, axial and transversing loading, transversing loading, या फिर none of the above, beam is defined as a structural member, which is subjector to as, क्या लगता उस पर? सो beam में structural member, उस पर transversing loading जो होती है, वो ही लगती है, बाकि axial बगरा नहीं लगती है, option C हमारा असर हो जाएगा, उसके पर अगला कोशिन देखिए, lacing in built-up steel column, lacing जो होती है, built-up steel column are designed to register, lacing जो होती है, steel column में provide की जाती है, ताकि वो register कर सके, किसको register कर सके, lacing जो होती है, lacing जो होती है, वो provide करते हैं, ताकि वो bending moment, shear force जो होता है, उसको register कर सके, due to 0.5% of column load, option shear and bending, इन दोनों को register करने के लिए ही, use किया जाता है, lacing को, option D हमारा अंसर हो जाएगा, इस question में, इसको आप अच्छी तरह से याद कर लिजी, exam में question इसको लेकर कई बार पूचा गया है, lacing को लेकर, अगला क्या बहुता है, slenderness ratio of a steel member, slenderness ratio जो होता है, steel member का, वो क्या होता है, so slenderness ratio जो होता है, वो होता है, is the effective length of a column in relation to least radius of gyration, यानि कि effective length over least radius of gyration का जो ratio होता है, उसको आप slenderness ratio बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी answer नहीं होगा, क्योंकि नहीं दिया गया है, effective length to least radius of gyration का जो ratio होता है, उसको आप slenderness ratio बोलते हैं, तो D हमारा question मंसर हो जाएगा, अब यहाँ पर देखिए एक छोटा सा numerical ही पूचा गया है, कि भई बोलता है कि maximum center to center distance between rivet in tension member of thickness 10 mm, tension member के लिए maximum जो होती है, तिकने से वो पूच रहा है कि भई क्या होगी, tension के लिए जो rivet होती है, rivet की जो होता है, center to center, वो होती है, 16 T या फिर 200 mm, whichever is less, दोनों में से जो भी कम रहेगा, वो ही हमारी center to center distance होती है, दो rivet के बीच में, tension के cases में, यहाँ पर tension का case पूचा गया, आप से compression का case भी पूचा जा सकता है, तो tension के लिए हमारे पास यह मैंने आपको formula बता दिया है, 16 T, यानि कि 16 into T, thickness 10 दी गई है, 160 mm, solar T और 200 mm, दोनों में से जो भी कम रहेगा, 160 और 200 में से कौम सा कम है, 160 कम है, इट मींस कि यही center to center distance रहेगी, option B हमारा इस question में से हो जाएगा, अगला question देखिए हम पर, in case of weld using lap joint, in case of weld using lap joint, the minimum lap should not be less than 4 times the thickness of the thinner part joint or T mm, which average more, फिर T जो होता है, वो क्या होता है इन दोनों में से, T जो होता है, वो क्या होता है, या तो वही 4 times होती है, या फिर कुछ और भी होती है, तो वो क्या होती है, तो वो 40 mm होती है, 4 times या फिर 40 mm, तो ये चीज़ आप याद रहिए, तो नेक्स बन क्या होता है, आपर दिजाइन ओफ ए रिव्टे जॉइंट अजूइंट आजूइंट आजूइंट, दिजाइन ओफ रिव्टे जॉइंट वो अजूइंट करता है, अगला कोशन देखे, जीरो होता है, औप्शन C, अंसर हो जाएगा, पार्शली सेफ्ट्री ओफ एक्टर की बात वरी याँ पे, उसके बात जनरली दाइमेटर ओफ रिवट होल इसमेट लाजजर देन दा नॉमिनल डाइमेटर ओफ रिवट बाई, डाइमेटर जो होता है, तो यहां पर भी केसिज बगारा आते हैं, तो केसिज आपको पता होना जुरूरी है, तो टेइड एमेटर अगर त्ववट से काम है तो उसके लिए इसमेच करदेंगे, कितना बनाया जाता है, हमारा इस कॉशन बंसर, बन जाएगा अगला कोश्य देखिये के हमारा ये IS police झो है इस ये किस पर Based है Indian Standard 80027 is based on ये IS code किस पर Based है तो limit state method जो है इस पर Based होता है limit state method इसी हमारा ये IS code Based है उसके पात देखिये decrease in per capita consumption of what is observed in the So decrease in per capita consumption of water observe in a metering system Metering system में उसको observe किया जाता है Option D हमारा इस question में से हो जाएगा अगला question हम यह आपर देखती है Which of the following method is used to forecast the population of old and very large city Old and very large city जो होती है उसकी अगर आपको population जो है उसकी forecast करनी है तो आप किस method से करेंगे भही आपके पास जो कोई city है वो बहुती पुरानी है Very large city है तो उसकी आपको जनसंख्या जो है उसकी अनुमान लगाएंगे उसका पता लगाएंगे तो आप करते हैं mathematical increase method इसको आप use करेंगे जन करना करने के लिए option A हमारा answer बन जाएगा उसको पर आगला option देखिए the geologic formation which is neither porous nor permeable geologic formation है वो रहाएं कि वो ना ही porous है ना ही permeable है and hence neither contain nor yield ground water is term as उसको आप क्या बोलते हैं उसको हम बोलेंगे aqua fuse answer D answer हो जाएगा question का अगला देखिए the presence of which of the falling is reason for temporary hardness of water अब इन चार में से कौन सा present होता है पानी में उस बज़े से आपको temporary hardness होती है पानी में देखने को मिलती है presence of किसकी उपस्तिती के कारण आपको temporary hardness जो होती है पानी में देखने को मिलती है आपको पता है कि भाई एक temporary hardness होती है एक permanent hardness होती है दोनों चीज़े important exam में so temporary hardness जो होती है इसको आप carbonate भी बोल सकते है carbonate भी बोल सकते है तो ये temporary hardness जो होती है यह आपको carbonate और bio carbonate के iron जो होते हैं उनकी बज़े से देखने को मिलती है बी हमारा question में answer हो जाएगा यह आपको पता है कि पानी को आप उबालेंगे तो आप temporary hardness को remove कर सकते हैं लेकिन जो permanent hardness होती है उसको remove करने के लिए आपको lime soda process जो होती है उसके through जाना पड़ता है या फिर एक geolite process होती है उसके through जाना पड़ता है तब आप जो permanent hardness होती है उसको remove कर सकते हैं so option B हमारा इस question के लिए answer हो जाएगा अगला question क्या हो हो रहा है reverse osmosis is a type of reverse osmosis जो होता है is एक परकार की है क्या है वो क्या है एक परकार की ये तो ये एक परकार की क्या है cross flow filtration system है cross flow filtration system होता है ये see हमारा इस question में से बन जाएगा उसको next one question बो रहा है which of the falling form of chlorine has no disinfectant property किसके पास नहीं होती है disinfectant property जो होती है तो वो trichloromine जो होता है इसके पास नहीं होती है D हमारा इस बन जाएगा उसको पर अगला question बो रहा है which of the falling method is most commonly used in rural for defloridation के लिए defloridation के लिए rural में कौन सा यूज किया जाता है तो इसके लिए null gonda technique जो होती है वो यूज की जाती है option c हमारा answer हो जाएगा अगला देखिए thinning of ozone layer in atmosphere will cause thinning of ozone layer in stratosphere will cause some top bundle जो है उसमें ozone part के गहटने का कारण हो सकता है इन चारों मेंसे क्या हो सकता है तो आपको यह बताना कि इन चारों मेंसे क्या है भई some top जो होता है उसमें तो गहटने का कारण यह है कि blindness भी है सूरे से जलने का भी है and in activation of RNA and DNA all options are correct यह सारे ही कारण है ozone layer जो गटती जा रही है सम ताप मंडल जो है उस पे अगला देख क्वेशन देखिए air valves are generally provided in pressure pipes of water supply air जो वलब होता है वो generally provide के जाता है pressure pipes में of water supply में submit पर शिखर पर provide के जाता है तो यह हावा को निकालने के लिए ही होता है air bulb से नाम से ही सपस्ट हो रहा है यहां पर अगला question क्या वो रहा है for a country like India country like India where rainfall is mainly confined to one season the suitable sewerage system will be suitable system is भारत जैसे देश जो है जहाँ पर बर्षा जो है एक ही मोसम में होती है माल के जलो कि सांबर winter कभी भी हो गर्मी सर्दी में एक ही season में होती है तो उसके लिए suitable sewerage system जो होता है वो कौन सा होता है suitable sewerage system जो होता है वो कौन सा होगा तो उसके लिए suitable sewerage system जो होता है वो partially separate system होता है पार्शली सैपरेट सिस्टम हमारा अंसर बन जाएगा अगला कुशन देखे एंटी सिपोनेज पाइप इस कनेक्टर टू एंटी सिपोनेज पाइप से होती है वो कनेक्ट की जाती है कहां से कहां तक तो वो टोफ और पी ट्रैफ डव्यू सी सी हमारा अंसर बन जाएगा यह सभी को पता है उसको पता तो वाट दन opacity क्या शामल होता है तो इन सभी में यह सब कि फीजिकल में सारी चीज़ आती है D अंसर हो जाएगा इस कोशन में अगला कोशन और लास्ट कोशन देखिए हमारे इस वीडियो का The characteristics of fresh and septic sea waves respectively characteristics जो होती है बिशिष्टाएं जो होती है जो fresh and septic sea waves जो होता है वो क्या होती है alkalide and acidic होती है यह हम कई बार discuss कर चुके हैं तो यह थे हमारे most 31 question वीडियो को अपने दोस्तों साथ share करें और अगर आप क्यूज लगाना चाते हैं तो वीडियो के नीचे मैं link देदूगा उस link पर जाकर आप क्यूज लगा सकते हैं एक हमने fresh quiz बनाईए आप सभी ये लिए तो आपको कैसी लगती है आप comment भी कर सकते हैं उसके post के नीचे तो मिलते हैं ऐसी ही next video में